Hello everyone, welcome to IQTab. So आज हम Indian polity Laxmikant का सेकंड चैप्टर जो कि है making of the Indian constitution, उसको हम स्टार्ट करने जा रहे हैं। और ये इसका पार्ट वन होगा वीडियो का, ठीक है। वीडियो दो पार्ट्स में आएंगी। एंड स्टार्ट uh, करने से पहले मैं बताना चाहती हूँ कि पिछले वीडियोस में जो भी एम सी क्यूज़ दिए थे सभी बच्चों ने बहुत अच्छे से उसे अटैम्प्ट किया है। uh, मुझे लगा नहीं था कि इतना सीरियसली सब लेंगे, बट I am thankfully कि सबने इतना अच्छे से किया है। एंड जो मैंने मेंस का क्वेश्चन भी दिया था उसको भी सबने बहुत अच्छे से लिखा है। आपको सभी को रिप्लाई कर दिया गया है आपके जो भी कमेंट्स है उसमें। एंड और मैं चीज़ कहना चाहती हूँ कि I am sure जितने भी बच्चे कमेंट्स करते हैं वह सब किसी ना किसी एग्जामिनेशन से जुड़े हुए हैं, तैयारी कर रहे हैं। तो अगर सब UPSC के ही हैं तो जो भी आंसर्स आप मेंस का लिखते हैं तो हर कोई अपना अपना कोई ना कोई पॉइंट ऑफ व्यू लिखता है। तो मैं चाहती हूँ कि वो सभी बच्चे एक दूसरे के कमेंट्स में रिप्लाई करें, सो that अगर मान लो उन्होंने कुछ गलत लिखा है या फिर कुछ और ऐड कर सकते हैं तो आपने मतलब बोल सकते हैं, क्योंकि आप एक दूसरे से अगर सीखेंगे तो आपको एग्ज़ाम में एग्ज़ाम में काफ़ी हेल्प मिलेगी। बिकॉज जब हम मेंस लिखने जाते हैं तो हमें बेसिकली कंटेंट तो पता है, बट उसे कैसे रिप्रेजेंट करना ये बहुत बड़ा टास्क होता है। तो अगर आप एक दूसरे से सीख पाएँ इससे बेहतर क्या हो सकता है, ठीक है। हम तो आपको सिखाने के लिए हैं, बट अगर आप एक एक दूसरे से कुछ भी अच्छा सीख पा रहे हैं, कोई अच्छा पॉइंट किसी ने लिखा है, तो उससे बेहतर कुछ नहीं हो सकता, ठीक है। सो आज का वीडियो हम स्टार्ट करते हैं। सो, आज का जो फर्स्ट टॉपिक है वो ये है कि Making of the Constitution, ठीक है। तो जैसा कि हम जानते हैं पिछले वीडियो में जहाँ पे हमने कवर किया था जितने भी हमारे एक्ट थे वो, एंड फाइनली जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल गई थी 1947 के बाद, वहाँ तक का हमने कंप्लीट कर लिया था। अब मेन चीज़ ये था कि इंडिपेंडेंस तो इंडिया को मिल चुकी है, बट इंडिया को चलाने के लिए, मतलब इंडिया में कैसे रूल्स एंड रेगुलेशंस होंगे उन सबको बनाने के लिए हमें क्या चाहिए था, कॉन्स्टिट्यूशन चाहिए था। और कॉन्स्टिट्यूशन को लिखने के लिए, संविधान को लिखने के लिए हमें कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली चाहिए थी, ठीक है। तो इस टॉपिक में यानी इस चैप्टर में बेसिकली आपको यही बताया जाएगा कि कैसे हमने क्या क्या चीज़ें करके कॉन्स्टिट्यूशन को बनाया है, कौन कौन से लोग इससे जुड़े हुए थे और कैसे सबने अपना योगदान दिया हमारे जो सबसे सुप्रीम जिसे बोला जाता है कॉन्स्टिट्यूशन, उसको बनाने में, ठीक है। तो Making of the Constitution में सबसे पहले हम देखते हैं demand of the constitution assembly, ठीक है। तो सबसे पहले जो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली का डिमांड था देखते हैं किसने रखा। तो सबसे पहले 1934 में एम एन रॉय थे, ठीक है। M N Roy basically leader थे, कम्युनिस्ट जो मूवमेंट आया था इंडिया में उसके बहुत इंपॉर्टेंट लीडर थे। तो उन्होंने सबसे पहले बोला कि हमें कुछ इस तरह की कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनानी चाहिए जो बेसिकली हमारी जो कंट्री है उसका कॉन्स्टिट्यूशन लिखने में हेल्प करेंगी, ठीक है। बट क्योंकि हम जानते हैं उस समय ब्रिटिशर्स जो थे उनकी कोई ऐसी इच्छा नहीं थी कि इंडिया को कभी इंडिपेंडेंस देना है और कब देना है, क्या देना है, बिकॉज हम जानते हैं 1934 के जस्ट बाद 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट आया था उसमें किस तरीके से कानून जो है ब्रिटिशर्स लेके आए थे। तो फेडरेशन की बात कर रहे थे और कम्युनल, ठीक है, कम्युनल अवार्ड बेसिकली उसके थ्रू जो उन्होंने जो तो बेसिकली जो कम्युनल रिप्रेजेंटेशन देने की बात कर रहे थे फर्दर वो डिप्रेस सेक्शंस को, वुमेंस को, लेबर्स को, तो उनको देख के साफ साफ यही लग रहा था कि कोई इरादा नहीं है उनका इंडिया को इंडिपेंडेंस करने का, ठीक है। वो तो बाद में ऐसी कंडीशंस बनी कि जो लॉर्ड माउंटबेटन थे और जो ब्रिटिश के जो प्राइम मिनिस्टर थे इटली जी, क्लेमेंट एटली जी, उन्होंने बेसिकली डिसाइड किया कि ब्रिटिश को अब चले जाना चाहिए इंडिया को फ्री करके, ठीक है, इंडिपेंडेंट करके। तो आप सोच सकते हो उस समय जब एम एन रॉय ने बात की होगी तो किसी ने उनकी बात सुनी नहीं, ठीक है। बट फाइनली आप देखते हैं कि 1935 में इंडियन नेशनल कांग्रेस ने डिमांड रखी कि हमें कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली चाहिए। यानी 1935 में ही क्यों बोला होगा, बिकॉज जब उन्होंने गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 को देखा होगा और देखने के बाद उन्हें लगा होगा कि जो चीज़ हमें चाहिए वो फर्दर हमें नहीं मिल रही है, ठीक है। जिस तरह से वो डिप्रेस क्लासेस को कम्युनल रिप्रेजेंटेशन देने की बात कर रहे हैं, इट मीन्स कहीं ना कहीं सब ये जानते थे कि फर्दर ब्रिटिशर्स हमें तोड़ना चाहते हैं, बिकॉज अगर कम्युनल अवार्ड के टाइम पे जहाँ पे गांधी जी और बी आर अंबेडकर जी के बीच में बात हो चुकी है कि हम फर्दर कम्युनल अवार्ड किसी को देना नहीं है, कम्युनल रिप्रेजेंटेशन किसी को नहीं देना, तो फिर भी ब्रिटिशर्स क्यों पीछे पड़े हैं। तो ये सब देख के बेसिकली कांग्रेस को लगा कि अब देखो बहुत हो चुका है, ठीक है, अब हम इनके भरोसे नहीं रहने वाले, जितनी मर्जी भी एक्ट लिया है इसमें इंडियंस की के भलाई के लिए कुछ भी नहीं होगा, ठीक है। तो इसलिए फाइनली इंडियन नेशनल कांग्रेस ने डिमांड रखी कि हमें अपना कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाना है और अपने देश का संविधान लिखना है हमें, ठीक है, ताकि हम अच्छे से इसको रूल कर पाएँ। नेक्स्ट हम देखते हैं 1938 में जवाहरलाल नेहरू जी, जो कि इंडियन नेशनल कांग्रेस के बिहाफ में, क्योंकि 1935 में ऑलरेडी नेशनल कांग्रेस ने बात बोल दी है, बट शायद उस समय भी किसी ने इस बात को सीरियसली नहीं लिया। बट बाद में 1938 में जब जवाहरलाल नेहरू जी ने इंडियन नेशनल कांग्रेस के बिहाफ में बात कही कि हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है एक फ्री इंडिया का बनना चाहिए और जब वो बनाया जाएगा तो उसमें कोई भी आउटसाइड इंटरफेरेंस नहीं होना चाहिए। इट मीन्स वो क्लियरली इंडिकेट कर रहे थे कि जो भी हमारा जब भी हमारा संविधान बनेगा तो उसमें ब्रिटिशर्स की भागीदारी नहीं होनी चाहिए, बिकॉज ब्रिटिशर्स अगर होंगे तो अपने हिसाब से बना देंगे, बट क्योंकि ये इंडिया इंडियंस का है, इंडियंस को यहाँ पे रहना है, तो हम अपने हिसाब से जो हमें सही लगता है वैसा हम कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे, ठीक है। और उन्होंने ये बात भी बोली कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में जो भी लोग चुन के आएंगे वो बेसिकली एडल्ट फ्रेंचाइजी के थ्रू इलेक्ट होकर आनी चाहिए, मतलब लोगों के द्वारा इलेक्ट होनी चाहिए कि हाँ, मतलब जनता बेसिकली इलेक्ट करेगी कि हाँ मैं इस पर्सन को वोट देती हूँ, इस पर्सन का कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में बैठना ज़रूरी है बिकॉज ये जो है हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखेगा। तो इट मीन्स कुछ भी ऐसा नहीं था कि कोई भी पर्सन को उठा के इस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में रखने की बात नेहरू जी बोल रहे हों। उन्होंने कहा जो भी पर्सन बैठेगा इस असेंबली में, जो आपका संविधान बनाएगा वो लोगों के द्वारा ही चुना जाना चाहिए, ठीक है, ताकि लोग सेटिस्फाइड हो रहे कि हाँ हमने जिस पर्सन को चुना है वही हमारी जो भी मांगे हैं, ठीक है, जो भी हमारी जो है हम चाहते हैं कि कैसा होना चाहिए वो चीज़ वो संविधान में अच्छे से लिख पाएगा और उसे बना पाएगा, ठीक है। देन फाइनली क्या होता है, 1940 में अगस्त ऑफर आता है, ठीक है। तो हुआ ही था कि 1939 में जब सेकेंड वर्ल्ड वॉर स्टार्ट हो गई थी, तो जैसे कि हमने देखा था ब्रिटेन को बहुत ज़्यादा ज़रूरत थी इंडियंस की, ताकि इंडियन भी सपोर्ट करे वॉर में, ताकि ब्रिटेन हार ना जाए, ठीक है। बट इंडियंस एक तरह से इन्हों ठान के बैठे थे कि जो फर्स्ट वर्ल्ड वॉर में जिस जिस तरह से ब्रिटेन ने हमारा बिल्कुल साथ नहीं दिया, कि जो भी हम चाहते थे ना ही हमें रिकॉग्नाइज़ किया कि हमने उनकी हेल्प करी है।
ठीक है। तो ना ही उन्होंने इंडियन के एफर्ट्स को रिकॉग्नाइज़ किया वॉर में, जो भी उन्होंने जितनी मर्जी सहायता की हो ब्रिटेन की, ठीक है, और ना ही वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने के लिए राज़ी हो रहे हैं जैसा कि इंडियंस चाहते थे उस समय वॉर से पहले। तो क्योंकि इस बार उन्होंने डिसाइड कर लिया था कि अब हम हेल्प तभी करेंगे जब कुछ हमें मिलेगा, मतलब हमें कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली कब बनेगी, कैसे बनेगी, इसके बारे में कुछ ब्रिटिशर्स हमें बताएंगे, ठीक है। तो फाइनली जब ब्रिटेन ब्रिटिशर्स 1940 में अगस्त ऑफर लेके आए तो उसमें उन्होंने तो उसमें उन्होंने कुछ ऐसी बातें बोली कि बोली। पहला तो उन्होंने बोला कि हम डोमिनेंट स्टेटस जो है आपका उसको हम मानते हैं कि अगर हम जीत के आ जाते हैं तो हम आपको इंडिया मतलब इंडियंस को एक डोमिनेंट स्टेटस दे देंगे, ठीक है। साथ ही साथ उन्होंने बोला कि जो वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल है, तो याद रखना एग्जीक्यूटिव में, ठीक है, अभी भी वही बात चल रही है कि लेजिस्लेटिव में तो इंडियंस आ ही रहे थे बट एग्जीक्यूटिव में बहुत कम कम आ रहे थे, ठीक है, एक को ले रहे हैं या फिर तीन को ले रहे हैं। तब उन्होंने फाइनली बोला कि जो वाइसराय की एग्जीक्यूटिव काउंसिल है उसमें भी हम इंडियंस को लेंगे और इंडियंस को मेजोरिटी में रखेंगे, ठीक है। साथ ही साथ उन्होंने बोला कि कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को भी हम सेटअप करेंगे, ठीक है, वॉर के बाद हम करेंगे एंड फाइनली जो भी कॉन्स्टिट्यूशन बनाना होगा उसके बारे में हम डिसाइड करेंगे। और साथ ही साथ ये भी बोला कि फ्यूचर में जो भी कॉन्स्टिट्यूशन होगा, ठीक है, हम तभी अडॉप्ट करेंगे उसको जब हमारे जो भी माइनॉरिटीज़ हैं, यानी कहीं ना कहीं ब्रिटिशर्स इतने चालाक थे कि वो जानते थे कि अगर कॉन्स्टिट्यूशन बनाया गया तो हिंदू मतलब जो हिंदूज़ लोग हैं वो बनाएंगे, पर जो माइनॉरिटीज़ में हैं जैसे कि आपके मुस्लिम हो गए या फिर अदर कम्युनिटीज़ हो गई हैं, जब तक इनका सपोर्ट नहीं मिलेगा तब तक तो इनका कुछ कॉन्स्टिट्यूशन बन ही नहीं सकता। तो एक लाइन उन्होंने ये डाल दी कि आप कॉन्स्टिट्यूशन तो बना लो बट अगर आपकी जो माइनॉरिटीज़ है उसका सपोर्ट आपको नहीं मिला तब तक हम इसको इम्प्लीमेंट नहीं करेंगे, क्योंकि कहीं ना कहीं जानते थे कि अगर ये मुस्लिम्स को अगर भड़काएंगे कि ठीक है, तो तब मुस्लिम मुस्लिम जैसे भड़क जाएंगे तो उससे क्या होगा, कॉन्स्टिट्यूशन अच्छे से बन नहीं पाएगा, अगर बन भी गया तो अच्छे से इंप्लीमेंट नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो इस तरह की चाल उन्होंने इस ऑफर में रखी, ठीक है। तो उसके बाद अब देखते हैं कि अब रिस्पांस क्या रहा लोगों का। उन्होंने देख तो लिया कि अगस्त ऑफर में ये चीज़ें लिखी हैं, तो कांग्रेस ने साफ इनकार कर दिया कि हम इस ऑफ़र को बिल्कुल रिजेक्ट कर देते हैं, हमें ये ऑफ़र नहीं एक्सेप्ट होता बिकॉज जो हम डिमांड चाहते हैं वो अभी भी फुलफिल नहीं हो पा रही। हमें कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को बनाना है, वो कब बनेगी क्या बनेगी इसके बारे में आप कोई मेंशन ही नहीं कर रहे हैं। वहीं अगर मुस्लिम लीग की बात करें तो मुस्लिम लीग इस बात से खुश थी कि भले ही कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली मतलब कॉन्स्टिट्यूशन बना लेंगे ये, पर जब तक माइनॉरिटीज़ का सपोर्ट नहीं होगा तब तक उसे इंप्लीमेंट नहीं करेंगे। तो एक तरह से उनको वीटो करने की पावर मिल गई थी मुस्लिम्स को, इसलिए वो थोड़ा बहुत खुश थे इससे। और साथ ही साथ मुस्लिम लीग का मानना ये था कि इन सब का एक ही सोल्यूशन है कि पार्टीशन कर दो। तो उनकी तो आ, मतलब ज़बान में एक ही चीज़ अटकी हुई थी कि हमें पार्टीशन कर दो, सब कुछ ठीक हो जाएगा, ठीक है। बट ना ही कांग्रेस खुश थी ना ही बाकी लोग खुश थे, तो ये अगस्त ऑफर भी फेल हो गया, ठीक है। देन आपका जो आता है क्रिप्स मिशन आता है 1942 में, ठीक है। तो जब क्रिप्स मिशन आता है तो वो बेसिकली जो डिमांड होती है मुस्लिम लीग की कि हमें बेसिकली दो ऑटोनोमस स्टेट्स बनाने दो, दो सेपरेट कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने दो, जो इंडिया मतलब इंडिया की अलग बनेगी और पाकिस्तान की अलग बनेगी। बट इस चीज़ को जो क्रिप्स जो है पूरी तरह से रिजेक्ट कर देते हैं, इसलिए जो है मुस्लिम लीग इससे खुश नहीं होती जो भी प्रपोजल जो है क्रिप्स लाए होते हैं, ठीक है।
तो ये देख के मुस्लिम लीग को बिल्कुल खुशी नहीं होती है, बट इसलिए ये प्रपोजल भी रिजेक्ट हो जाता है, मतलब इतना कुछ इसमें फिर इम्प्लीमेंट नहीं हो पाता। एंड फाइनली हम देखते हैं कि कौन आता है, कैबिनेट मिशन आता है, ठीक है। कैबिनेट मिशन जो है बेसिकली 1946 में आता है, जिसमें आप देखोगे तीन लोग होते हैं, एक है लॉर्ड पैथिक लॉरेंस है, सर स्टेफोर्ड क्रिप्स है और ए वी अलेक्जेंडर है, ठीक है। इन्होंने बेसिकली क्या किया, तो इसमें बेसिकली ये हुआ कि जो कैबिनेट मिशन है, जैसे कि हम देख रहे हैं 1946 में आया था, तो इसमें क्या हुआ, तब तक जो हमारी सेकंड वर्ल्ड वॉर खत्म हो चुकी थी, ठीक है। तो अब ब्रिटिशर्स कहीं ना कहीं जानते थे कि इंडियंस अगर इतना ज़्यादा हाहुल्ला करेंगे, बिकॉज उन्होंने इतना ज़्यादा योगदान भी दिया है, प्लस अगर उनकी जो बात है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने की अगर वो पूरी नहीं होती है तो फिर से ये जो है बवाल करेंगे। एंड ठीक है, तो ब्रिटिशर्स उन्होंने कहा फाइनली हम इनको कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनाने के लिए बोल देते हैं। तो कैबिनेट मिशन का मेन गोल यही था कि अब हम जाएंगे तो असेंबली मतलब जो कैबिनेट कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली से बना के ही छोड़ेंगे, ठीक है। तो इसलिए जब कैबिनेट मिशन आता है तो ये तीन लोग आते हैं। तो ये जानते थे कि अगर हम ऐसा कोई भी प्रपोजल रखते हैं जिसमें कांग्रेस तो मान जाएगी बट मुस्लिम लीग नहीं मानेगी तो फिर से प्रपोजल अटक जाएगा और उसका कोई यू नो आउटकम नहीं निकल के आएगा। तो कहीं ना कहीं कुछ बातों को ध्यान में रख के आए थे कि हमें मुस्लिम लीग की कुछ बातों को माननी पड़ेगी तभी ये प्रपोजल जो है सक्सेसफुल हो पाएगा, ठीक है। तो उन्होंने बेसिकली क्या किया कि कुछ ऐसे एरियाज़ थे जहाँ पे आप देख सकते हैं इंडियन कांग्रेस काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर थी, मतलब वहाँ पे इलेक्शन में हमेशा जीत के आ रही थी, और कुछ एरियाज़ ऐसे थे जहाँ पे मुस्लिम लीग जो है अच्छे से जीत के आ रही थी, ठीक है। तो उन्होंने उन एरियाज़ को सेग्रीगेट कर दिया दो पार्ट में, एंड उन पार्ट को बेसिकली उन्होंने बोला कि आपको अगर कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनानी है तो साथ में मिलकर बनानी पड़ेगी, ठीक है, और कोई ऑप्शन नहीं है। तो उन्होंने बेसिकली क्या किया कि हम जो दो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली, ठीक है, दो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का जो आइडिया था वो तो उन्होंने रिजेक्ट कर दिया कि हम ऐसा तो नहीं चाहेंगे कि मुस्लिम्स अपना बनाए हिंदू अपना बनाए, ठीक है, ये नहीं हो सकता। हाँ, बट हमने एरियाज़ को डिवाइड कर दिया है कि ये आपका एरिया और ये हिंदूज़ का एरिया है एंड ये एरिया आपका है, बट आप मिलके जो है यहाँ पे काम करोगे, ठीक है। कि जब कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनने की बात होगी तो कुछ एरियाज से आप चुन के आओगे, जो भी आपके मुस्लिम एरियाज़ जो भी वहाँ से आप चुन के आओगे, और जो हिंदूज़ वाले एरिया है वहाँ से हिंदूज़ चुन के आएंगे, और फिर वो चुने हुए जो लोग होंगे वो उस असेंबली कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में बैठेंगे और वो मिल के जो है कॉन्स्टिट्यूशन बनाएंगे। तो ये उन्होंने प्रपोजल रखा। अब मुस्लिम लीग को लगा कि चलो कुछ ना मिलने से अच्छा है कुछ तो हमारी रिप्रेजेंटेशन हो रही है उस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, ठीक है, ऐसा तो है नहीं सिर्फ हिंदूज़ लोग जो है बैठ के संविधान लिख देंगे देश का, ठीक है। तो इसलिए मुस्लिम लीग भी जो है एग्री कर गई इस चीज़ के लिए। तो फाइनली जो है कैबिनेट मिशन जो है सक्सेसफुल रहा। फिर अब देखते हैं किस तरह से जो है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनती है। अब फाइनली कंपोजिशन देखते हैं बेसिकली कैसे सीट्स को डिवाइड किया गया, ठीक है। तो सबसे पहले हम देखते हैं कि जो टोटल स्ट्रेंथ जो रखी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की वो 389 थी, ठीक है, यानी टोटल लोग जो होने चाहिए कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने के लिए वो कितने होने चाहिए, 389, ठीक है। उसके बाद इस 389 सीट्स को उन्होंने डिवाइड किया है 296 जो कि कौन थी, ब्रिटिश इंडिया की में से आएंगी, और 93 जो होगी प्रिंसली स्टेट में से आएंगी, ठीक है। अब आप ये सोच रहे होंगे कि टू नाइन्टी सिक्स ब्रिटिश इंडिया को दी सबसे ज़्यादा, बिकॉज ऑब्वियसली सबसे ज़्यादा एरिया जो था वो ब्रिटिशर्स के अंडर था, ठीक है, इसलिए इसलिए वहाँ के लोगों को सीट्स ज़्यादा मिलनी थी, और जो प्रिंसली स्टेट थे कुछ ही थे, इसलिए उनको सिर्फ नाइन्टी थ्री सीट्स दी गई, ठीक है। फिर हम देखते हैं फर्दर जो 296 थी उसको डिवाइड किया गया 292, जिसमें 11 गवर्नर प्रोविंस थे, यानी जो 11 गवर्नर प्रोविंस थे ब्रिटिश इंडिया के अंदर, उनमें से कम से कम 292 मेंबर्स को लिया जाएगा और जो चीफ कमिश्नर प्रोविंस थे वहाँ से चार लोगों को, ठीक है। तो इनको चार सीट दी गई, इनको 292। फर्दर आप देखोगे कि जो 11 गवर्नर प्रोविंस थे बेसिकली वो कौन से थे, ठीक है। तो उसमें थे सबसे पहला मद्रास था एंड आपका बॉम्बे, यूपी, बिहार, सेंट्रल प्रोविंस हो गया, उड़ीसा हो गया, पंजाब हो गया, नॉर्थ वेस्ट फ्रंटियर पंजाब हो गया, sorry north west frontier province हो गया एंड आपका सिंध, बंगाल और आपका असम हो गया, ठीक है। तो ये सारे जो ग्यारह गवर्नर प्रोविंस थे यहाँ, इनको बेसिकली two ninety six two ninety two seats दी गई, ठीक है। नेक्स्ट आपका जो चार चीफ कमिश्नर प्रोविंस को दिया गया वो कौन से थे, एक तो दिल्ली था और एक अजमेर मेवाड़ था, नेक्स्ट कुर्ग था और एक ब्रिटिश बलूचिस्तान था, ठीक है। तो इनमें से आप देख सकते हैं कि चार मेंबर्स यहाँ से निकल के आएंगे और इनमें से जो ग्यारह गवर्नर प्रोविंस है वहाँ से टू नाइन्टी टू मेंबर्स आएंगे। तो ठीक है, तो इस तरह से टू नाइन्टी सिक्स सीट्स को इस तरह से डिस्ट्रीब्यूट किया गया एंड जो नाइन्टी थ्री सीट्स प्रिंसली स्टेट को मिली थी उनमें बेसिकली कुछ डिवीजन नहीं था, जितने भी प्रिंसली स्टेट्स हैं उनको मिला के नाइन्टी थ्री सीट्स दी गई, ठीक है। अब मेन चीज़ ये है कि सीट्स को एलोकेट कैसे किया गया, ठीक है। तो सीट्स को एलोकेट किया गया पॉपुलेशन के बेसिस पे, ठीक है। जितनी ज़्यादा जैसी पॉपुलेशन होगी वैसे सीट एलोकेट की जाएगी, यानी कम से कम वन मिलियन पॉपुलेशन को एक सीट दी गई, मतलब एक ऐसा एरिया जहाँ पे वन मिलियन पॉपुलेशन है तो उनमें से एक सीट वहाँ पर दी जा रही है, ठीक है। तो ये उन्होंने डिसाइड किया। अब मेन चीज़ ये है कि अगर हम प्रिंसली ब्रिटिश इंडिया की बात करते हैं तो ब्रिटिश इंडिया में सीट्स को कैसे एलोकेट किया गया, ठीक है। तो यहाँ पे सीट को एलोकेट कर करके इन्होंने तीन कम्युनिटीज़ में डिवाइड किया, ठीक है। तो तीन कम्युनिटीज़ कौन सी थी, एक तो जनरल था आपका, ठीक है, एंड फिर आपका मुस्लिम हो गया एंड आपका सिख हो गया, ठीक है। एंड आप देख सकते हैं कि जो तीन कम्युनिटीज़ बनाई गई थी इनको चुना कैसे जा रहा था, ठीक है। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं प्रपोर्शनल रिप्रेजेंटेशन होगी by means of single transferable vote दे के की जाएगी, ठीक है। और हर एक कम्युनिटी, मतलब हर एक कम्युनिटी को जो बेसिकली इलेक्ट किया जाएगा by the means of community in the provincial legislative assembly, ठीक है। तो इस बात पे ध्यान रखना कि जो प्रोविंसेस में जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वो चुनेंगे, ठीक है। तो इट मीन्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो डायरेक्ट इलेक्शन है वो यहाँ पे मिसिंग है, ठीक है। तो डायरेक्ट इलेक्शन नहीं हो रहा है यहाँ पे, इनडायरेक्ट इलेक्शन हो रहा है। इनडायरेक्ट इसलिए बिकॉज यहाँ पे जो जनता है, जो ग्राउंड लेवल पे जो जनता है वो बेसिकली डिसाइड नहीं कर रही है कि कौन कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में बैठ के कॉन्स्टिट्यूशन लिखेगा, बट डिसाइड कौन कर रहा है, जो हमारे प्रोविंसेस थे, यानी जो स्टेट में जो प्रोविंसेस थे उसके अंदर जो लेजिस्लेटिव असेंबली में जो लोग बैठे हुए थे वो लोग बेसिकली चुन के भेजेंगे उन लोगों को ब्रिटिश इंडिया की तरफ से, ठीक है। तो आप देख सकते हैं प्रोविंसेस में जो लेजिस्लेटिव असेंबली है वहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ इंडियन मतलब हिंदूज़ होंगे, कुछ मुस्लिम होंगे, कुछ सिख्स होंगे और बाकी कुछ अलग कम्युनिटी के लोग होंगे। तो उन्होंने प्रोविजन इस तरह से बनाया कि जो मुस्लिम लोग उस असेंबली में बैठे हैं ना वो ही मुस्लिम को चुनेंगे, ठीक है। वो अपनी तरफ से मुस्लिम को मतलब नाम दे के भेजेंगे, मतलब वोट देंगे बेसिकली। एंड जो सिख हैं वो सिख लोगों को वोट देंगे, एंड जो बाकी जो जनरल लोग बच गए जिसमें Hindus and other community Parsis वगैरह आती हैं, तो वो लोग उन लोगों को अपने जो लोग हैं उनको वोट देंगे। यानी कि पूरा का पूरा प्रोविंशियल का लेजिस्लेटिव असेंबली मिल के नहीं दे रहा है, ठीक है। वो जो मुस्लिम है वो मुस्लिम को दे रहे हैं, जो सिख है वो सिख को दे रहे हैं, और जो जनरल है वो जनरल वालों को दे रहे हैं। तो इस तरह का उन्होंने क्राइटेरिया सेटअप किया था, ठीक है। और इस तरह से इलेक्शन जो था वो इनडायरेक्ट इलेक्शन था, एंड फिर ये लोग चुन के जो है बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में बैठेंगे और फिर हमारा कॉन्स्टिट्यूशन लिखेंगे, ठीक है। तो ये बेसिकली कंपोजिशन उन्हें इस तरह से की गई थी। अब हम बात करते हैं प्रिंसली स्टेट में किस तरह से था। तो प्रिंसली स्टेट जैसे कि हम जानते हैं राजा रजवाड़े की जगह है, ठीक है। तो वहाँ पे जो राजा लोग हैं, यानी जो हेड है उस प्रिंसली स्टेट का, वो किसी को भी अपने तरफ से रिप्रेजेंट कर देगा, मतलब नॉमिनेट कर देगा। यानी कोई भी राजा क्या करेगा, अपने राज्य में से जो भी जिसको भी वो जानता है उसको वो नॉमिनेट करेगा उसका नाम, और वो जाके वहाँ पे बैठ जाएगा कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में कॉन्स्टिट्यूशन को फ्रेम करने के लिए। इट मीन्स यहाँ पे इलेक्शन जैसी चीज़ कुछ रही नहीं, बिकॉज आप राज्य में ऑब्वियसली राजा ही पावरफुल होता है, ठीक है। तो इसलिए उसकी मर्जी ही चलेगी वहाँ पे, तो उसने अपनी मर्जी से किसी को भी चुनना है और जाके फिर उसको आ, मतलब नॉमिनेट करना, फिर वो जाके प्रिंसली स्टेट को बेसिकली वहाँ पे रिप्रेजेंट करेगा कि हाँ मैं प्रिंसली स्टेट की तरफ से आया हूँ इस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, ठीक है। नेक्स्ट है कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली अब देखोगे तो इसको हम पार्टली इलेक्टेड और पार्टली नॉमिनेटेड बॉडी क्यों कहा जाता है, because elected in the sense क्योंकि वो डायरेक्टली इलेक्टेड नहीं थे बट इनडायरेक्टली इलेक्शन था, क्योंकि जो प्रोविंसेस में लेजिस्लेटिव असेंबली थी वो चुन के बेसिकली इलेक्ट करके भेज रही थी ना कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, तो इसलिए हम उसको पार्टली इलेक्टेड बोलेंगे, ठीक है। और पार्टली नॉमिनेटेड क्यों था, because princely state nominate princely state को बेसिकली नॉमिनेट करके भेजना था कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में अपने लोगों को, ठीक है। तो इसलिए हम इस जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली अगर आपको पूछेगा कि जो बनी है कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली वो पूरी तरह से ना ही वो इलेक्टेड थी ना ही वो पूरी तरह से नॉमिनेटेड थी, आधी इलेक्टेड थी और आधी नॉमिनेटेड थी, ठीक है। और जो मेंबर्स जो चुन के आए थे वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड थे, ठीक है। जो बेसिकली ऐसे मेंबर्स जो चुन के आए थे ब्रिटिश इंडिया में, ब्रिटिश इंडिया के प्रोविंसेस से, वो इनडायरेक्टली इलेक्टेड थे। और क्योंकि जैसे कि हमने बात की प्रोविंशियल असेंबली बेसिकली उनको चुन के भेज रही थी, और पर जो चुनने का जो अधिकार था वो लिमिटेड लोगों के पास ही था, क्योंकि जैसा कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 में जो फ्रेंचाइजी दी गई थी वो सिर्फ ten percent of the population को दी गई थी, यानी हर एक बंदा जो है बेसिकली वोट नहीं कर सकता था, ठीक है। तो लिमिटेड फ्रेंचाइजी से इलेक्शन हुआ था, ठीक है। अब बेसिकली जब फाइनली जब इलेक्शन हुआ, ठीक है, तो अब देखा गया कि किसको कितनी सीट्स मिली हैं, ठीक है। तो कांग्रेस जो थी उनको बेसिकली टू ज़ीरो एट सीट्स मिली, ठीक है। मुस्लिम को सेवेंटी थ्री सीट्स मिली। और ये सीट्स कहाँ की बात की जा रही है, तो याद रखना कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की सीट्स की बात की जा रही है, ठीक है। तो सबसे ज़्यादा कांग्रेस को मिली दो सौ आठ सीटें, मुस्लिम को मिली है सेवेंटी थ्री सीटें, और पंद्रह जो सीट बच गई है वो छोटी मोटी जो पार्टीज़ थी बेसिकली उनको मिली है, ठीक है। और फिर आप देखोगे सबसे बड़ा चेंज ये आया कि जो प्रिंसली स्टेट थे उन्होंने पार्टिसिपेट ही नहीं किया, ठीक है, जबकि नाइन्टी थ्री सीटें उनके लिए लॉ एलोकेट की गई थी कि आपको अपने मतलब जो भी हेड है प्रिंसली स्टेट का उसको नॉमिनेट करके भेजना पड़ेगा इस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, बट किसी ने भेजा ही नहीं, ठीक है।
तो बेसिकली इसके पीछे का रीज़न क्या था? तो रीज़न ये था कि ऑलरेडी जो प्रिंसली स्टेट थे, जो राजा लोग थे, उनको बिल्कुल मतलब नहीं था कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनती है नहीं बनती, कॉन्स्टिट्यूशन होगा नहीं होगा, बिकॉज वो अपने राज्य में खुश थे क्योंकि उनको तो पूरी पावर मिल रखी थी। वो तो आ, मतलब जिस जगह में वो रहते हैं वहाँ के वो राजा थे, लोग उन्हें प्यार देते थे, लोग उनका सम्मान करते थे, उनके पास पूरी पावर थी, लैंड से रिलेटेड पावर थी, उनके पास खुद की आर्मी थी, ठीक है। तो उनको क्या ज़रूरत है कि कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बने या ना बने, इसलिए किसी भी राजा ने अपने किसी भी मेंबर को नॉमिनेट नहीं किया कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में इस टाइम पे। बट आप देखेंगे जब आगे वाले टाइम पे जब आएंगे तब कुछ ना कुछ लोगों ने अपने रिप्रेजेंटेटिव को भेजेंगे, ठीक है। और एक और चीज़ की जब यहाँ पे रिप्रेजेंटेशन की बात हुई तो हर एक सेक्शन से लोग आए, ठीक है। ठीक है, तो यानी जब हमारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बनी तो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में आपको देखोगे हर एक सेक्शन का आपको रिप्रेजेंटेशन दिखेगा, चाहे वो आपके हिंदूज़ हों, ठीक है, चाहे वो आपके मुस्लिम्स हो, चाहे वो आपके सिख हो, या फिर पारसीज हो, या फिर आपके एंग्लो इंडियंस हो, ठीक है, या फिर इंडियन क्रिश्चियंस हो, ठीक है। तो इन सभी लोगों को बेसिकली इसमें पार्टिसिपेट मिला। मतलब ऐसा नहीं थी कि सबसे ज़्यादा आपको इसमें हिंदूज़ ही मिलेंगे, मुस्लिम कुछ थे नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं था। हर एक सेक्शन से कुछ ना कुछ लोग वहाँ पे आए हुए थे, ठीक है। और यहाँ तक कि एस सी एस टी, ठीक है, ठीक है, तो एस सी एस टी तक को भी, यानी एस सी एस टी जो सेक्शन है हमारा, उनको भी रिप्रेजेंट किया गया, और साथ ही साथ वुमेंस को भी, यानी हर एक सेक्शन की वुमेन है, चाहे वो हिंदू की हो, चाहे वो मुस्लिम की हो, चाहे वो सिख की हो, या फिर अदर कम्युनिटी की वुमेन है, वो भी इसमें पार्टिसिपेट ले ली थी। यानी ओवरऑल हम बात करें तो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बेसिकली ऐसी असेंबली थी जहाँ पे कोई ये नहीं बोल सकता कि मेरे इस कम्युनिटी का या फिर मेरे यहाँ का कोई लोग वहाँ पे नहीं बैठा है जो मेरी बात सुन सके, ठीक है। वुमेन भी थी, चाहे वो ट्राइबल्स एरिया के लोग थे वो भी प्रेजेंट थे, एंग्लो इंडियंस थे, इंडियन क्रिश्चियंस थे, सिख थे, मुस्लिम थे, हिंदू सब थे। इसलिए हम कह सकते हैं कि जो हमारा जब संविधान बना वो इतना अच्छा संविधान इसलिए बिकॉज हर एक सेक्शन के लोगों ने उसमें पार्टिसिपेट किया है और अपने सेक्शन अपने अपने एरिया में जो जो मतलब चाहते थे वो चीज़ें इंक्लूड की गई हैं। अगर हम ट्राइबल एरियाज की बात करें तो उन्हें जो जो राइट्स चाहिए थे ताकि उनके जो राइट्स हैं उनका हनन ना हो, तो वो सारे प्रोविजंस बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन में मैंशन किए गए हैं। और वुमेन से रिलेटेड किस तरह से आपको उन्हें राइट देना है, क्या क्या उनके फंडामेंटल राइट्स है, वो सब चीज़ें भी इंक्लूड की गई हैं, ठीक है। तो इसलिए हर एक सेक्शन को इसमें रिप्रेजेंटेशन में दिए हैं। तो इन बेसिकली हम कह सकते हैं कि सारे के सारे जो इंपॉर्टेंट पर्सनैलिटी थे उस समय के फ्रीडम फाइटर्स जो थे उन सबको इसमें इंक्लूड किया गया था। बट एक ऐसी पर्सनैलिटी थी जो इसमें इंक्लूडेड नहीं थी। आप बेसिकली कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि कौन सी वो पर्सनैलिटी थी, आ, फिर हम आपको बाद में रिप्लाई कर देंगे, ठीक है। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि कौन सी वो पर्सनालिटी थी जो बेसिकली इस कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में पार्टिसिपेट उन्होंने नहीं लिया, ठीक है। तो ये आपका Making of the Constitution आपको क्लियर है, ठीक है। तो अब हम चलते हैं नेक्स्ट की तरफ। नेक्स्ट है कि अब फाइनली कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली बन चुकी है। अब अब फर्स्ट मीटिंग जब होगी, यानी फर्स्ट मीटिंग में जब सब लोग आएंगे कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में, वो कब होगा, ठीक है। तो याद रखना फर्स्ट मीटिंग जो थी बेसिकली नाइन्थ दिसंबर में की गई थी, ठीक है। नाइन्थ दिसंबर कब, नाइनटीन फोर्टी सिक्स में। तो नाइनटीन फोर्टी सिक्स में पहली मीटिंग जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली की हुई, जिससे बेसिकली आप देख सकते हो मुस्लिम लीग ने क्या किया, बॉयकॉट किया है, ठीक है।
उन्होंने बॉयकॉट किया है। और सिर्फ और सिर्फ कितने मेंबर्स थे आप सोच सकते हो, उनमें से सिर्फ 211 मेंबर्स ने ही इसमें पार्टिसिपेट किया। एंड टेम्प्रेरी टेम्प्रेरी टाइम के लिए जो प्रेसिडेंट उस समय बनाया गया था वो किसको बनाया था, डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा को बनाया था, ठीक है। और प्रेसिडेंट उस समय मतलब टेम्प्रेरी टेम्प्रेरी टाइम के लिए प्रेसिडेंट बनाया गया, बट फाइनली जब बनाया गया प्रेसिडेंट तो वो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद थे और वाइस प्रेसिडेंट कौन थे, एच सी मुखर्जी और वी टी कृष्णामाचारी, ठीक है। तो ये कब की बात की जा रही है, फर्स्ट मीटिंग जो हुई थी नाइन्थ दिसंबर को, ठीक है। बट क्योंकि हम देख सकते हैं मीटिंग तो हुई, लोग तो आए थे, बट कितने कम लोग आए थे, उतने कम लोगों से तो कुछ बात बननी नहीं थी, कॉन्स्टिट्यूशन तो बनना नहीं था, तो फिर इसलिए फाइनल मीटिंग, फिर नेक्स्ट मीटिंग बेसिकली की गई। अब बेसिकली एक माइंड में क्वेश्चन ही आता है कि मुस्लिम लीग जिसने बेसिकली कैबिनेट मिशन को माना, साथ साथ इलेक्शन में भी पार्टिसिपेट लिया, बट जब मीटिंग की बारी हुई तो उन्होंने अटेंड क्यों नहीं किया, क्यों बॉयकॉट किया? तो इसके पीछे बैकग्राउंड में ही चल रहा था कि एक्चुअली में जब कैबिनेट मिशन ने दो ग्रुप्स बना दिए थे, जहाँ पे कुछ एरिया जो ऐसा था जहाँ पे इंडियन कांग्रेस जो है मेजॉरिटी में थी, यानी हिंदूज मेजॉरिटी में थे जहाँ पे कांग्रेस रूल कर रही थी, और कुछ एरिया ऐसे थे जहाँ पे मुस्लिम मेजॉरिटी में थी और मुस्लिम लीग वहाँ पे रूल कर रही थी, ठीक है। तो इस तरह के दो ग्रुप्स बना दिए थे। बट बाद में क्या हुआ कि कांग्रेस ने आपस में डिसाइड किया कि भले ये इस तरह के दो ग्रुप्स बन चुके हैं, बट हम कोशिश ये करेंगे कि जो सेकंड वाला ग्रुप है, यानी जहाँ पे मुस्लिम मेजॉरिटी में है, उसको भी अपने अंडर लेके आ जाइए कैसे ना कैसे करके, तभी हमारा जो इंडिया है यूनाइट हो पाएगा, ठीक है। हम इस तरह से दो ग्रुप में इंडिया को बंटने नहीं देंगे, ठीक है। बट ये बात जब मुस्लिम लीग को पता चली तो उन्हें बहुत बुरा लगा, बिकॉज उनका डे वन से यही प्लान था कि हमें पार्टीशन करना है, हमें अपना खुद का कंट्री बनाना है, तो यही कारण था उन्होंने इस मीटिंग को बॉयकॉट कर दिया, ठीक है। नेक्स्ट है कि ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन आया, कब आया, तेरह दिसंबर 1946 में, कौन लाया, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। तो जब वो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में बैठे तो उन्हें सबने मिलकर एक ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन बन लाया, जिससे आगे चल के प्रियम्बल का नाम दिया गया और यही चीज़ जो हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में भी जोड़ी गई, ठीक है। तो इस ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में बेसिकली क्या क्या बातें उन्होंने कही, ठीक है। पहली बात उन्होंने कही कि India is a independent and sovereign republic रहना चाहिए, ठीक है, कि इंडिया को हम इंडिपेंडेंट बनाएंगे और सोवरन रिपब्लिक बनाएंगे। इट मीन्स जो कोई भी ऐसी आउटसाइड पावर नहीं होनी चाहिए जो इंडिया को डोमिनेट करे, ठीक है। मतलब आउटसाइड इन्फ्लुएंस इंडिया की किसी भी चीज़ में नहीं होना चाहिए। जो भी गवर्नमेंट चलेगी इंडिया में वो खुद के खुद में रूल करेगी, कोई भी बाहरी ताकत ताकत हम कह लो या फिर ब्रिटिशर्स कह लो या फिर कोई भी ऐसी कंट्री जो है इंडिया को फोर्स नहीं करेगी वो चीज़ करने में, ठीक है। इंडिया खुद से डिसाइड करेगा जो भी उसे करना है, ठीक है। तो सोवरन रहेगा वो रिपब्लिक, ठीक है। साथ ही साथ टेरिटरीज़ की बात की कि कौन कौन सी टेरिटरीज़ जो होंगी उस पूरे इंडिया का पार्ट होंगी। तो अभी जो ब्रिटिश इंडिया की जो टेरिटरीज़ है वो तो होंगी ही होंगी, और जो इंडियन स्टेट्स हैं वो, और कुछ ऐसी टेरिटरीज़ जो इंडिया के बाहर है और वो चाहती है इंडिया में मिलना, तो उनको भी वेलकम किया जाएगा। और इस तरह से पूरा एक इंडिया, एक इंडियन यूनियन बना दिया जाएगा, ठीक है, जहाँ पे ये सब चीज़ें जो इंडिया के अंदर होंगी, ठीक है। नेक्स्ट उन्होंने बेसिकली कहा है, ठीक है, नेक्स्ट पॉइंट में बेसिकली बोला जा रहा है कि होगा ये कि बेसिकली जब इंडिया था, ठीक है, इंडिया, तो इंडिया में जो ब्रिटिश इंडिया थे, ठीक है, जो ब्रिटिशर्स ने जो टेरिटरी अपने पास रखी थी, उन्होंने उसका एरिया अपने हिसाब से डिमार्केट कर रखा था कि ये ये इतना जो है ब्रिटिशर्स के अंदर है, इतना प्रिंसली स्टेट के अंदर है, ठीक है। अब जब इंडिया आज़ाद हो चुका है, अब जब उन एरियाज़ का, उन टेरिटरीज़ का जब डिमार्केट करना है, मतलब डिमार्केट मतलब उनकी बाउंड्रीज़ को बैठाना है कि कैसे आ, कौन से स्टेट की बाउंड्री कहाँ तक रहेगी, मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए जैसे मान लो आपका गुजरात है, ठीक है, और नीचे बॉम्बे है, मतलब महाराष्ट्र है, तो उनके बीच में क्या बाउंड्री हम रखेंगे सो दैट दोनों ही स्टेट आपस में जो है क्लैश ना करें, ठीक है। तो उससे रिलेटेड जो भी बाउंड्री का डिस्प्यूट है उसको बेसिकली कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली में बैठ के सुना जाएगा, उस पर बहुत सारी डिबेट्स होंगी, जिसकी जो भी राय है वो उस, उस डिबेट में बेसिकली बताएगा एंड फाइनली उसको फिर कंक्लूड किया जाएगा, ठीक है, उनकी बाउंड्रीज़ को, सो दैट हर एक स्टेट को अपनी ऑटोनॉमी मिल सके, ठीक है। ऐसा नहीं होना चाहिए कि गुजरात को लगता था कि कुछ एरिया जो है बॉम्बे के पास चलेगा, मेरे पास आना चाहिए था, नहीं, इस तरह की कन्फ्यूजन हम नहीं रहने देंगे। सारे डिस्कशन डिबेट्स करने के बाद ही उन टेरिटरीज़ की बेसिकली डिमार्केशन की जाएगी, उनकी बाउंड्री को अच्छे से सेटअप किया जाएगा और जो भी स्टेट्स वहाँ पे बनेंगे उनकी अपनी एक ऑटोनोमस यूनिट होगी, यानी उनको अपनी ऑटोनॉमी दी जाएगी सो दैट वो अपने से रूल कर सकें और जो भी उनकी ऑटोनॉमी होगी वो सेंटर की जो पावर है, मतलब सेंटर की जो ऑटोनॉमी है उसके साथ वो क्लैश नहीं करेंगे, इस तरह का प्रावधान किया जाएगा, तब जाके आ, मतलब बेसिकली काम होगा, ठीक है। तो ये सारी बातें ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में की गई थी। नेक्स्ट है कि all the powers and authority जो होगी सॉवरेन इंडिपेंडेंट इंडिया की डिराइव की जाएगी पीपल से, ठीक है। तो ये बात बोली गई कि मेन पावर जो आएगी पीपल से आएगी, क्यों? बिकॉज पीपल्स ही होंगे, जनता ही होगी जो बेसिकली अपने रिप्रेजेंटेटिव को चुन के भेजेगी और वो फिर सरकार चलाएंगे, ठीक है। तो ये बात इसमें बोली गई। नेक्स्ट बोला गया कि क्या क्या चीज़ें इसमें होंगी। यहाँ पे जस्टिस की बात की जाएगी, चाहे वो सोशल हो, इकोनॉमिक हो या पॉलिटिकल जस्टिस हो, ठीक है, वो लोगों को दिया जाएगा। इक्वालिटी पे हम फोकस करेंगे, इक्वालिटी स्टेटस वाइज इक्वालिटी होनी चाहिए और अपॉर्चुनिटी, यानी ऐसा नहीं होना चाहिए कि आ, कोई बहुत ज़्यादा अमीर है तो कोई बहुत ज़्यादा गरीब है, ठीक है, हम इस तरह से भेदभाव नहीं करेंगे, ठीक है, ठीक है। तो यानी इक्वालिटी यहाँ पे स्टेटस हो गया, अपॉर्चुनिटी हो गया और साथ साथ बिफोर द लॉ, यानी लॉ के सामने सभी इक्वल होंगे, इसकी बात की गई। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि जो ज़्यादा पावरफुल पर्सन है वो बोले, मतलब वो अपना पैसा का पावर दिखा के लॉ को मतलब खरीद ले, ऐसा नहीं होना चाहिए, ठीक है। जब भी हमारा इंडिया होगा, जो भी हमारा कॉन्स्टिट्यूशन होगा, उन सब में ये सारी बातें लिखी होंगी और उसको इम्प्लीमेंट भी किया जाएगा, ठीक है। और साथ ही साथ उन्होंने बोला कि फ्रीडम होना चाहिए लोगों को, किस चीज़ का थॉट सोचने का फ्रीडम होना चाहिए कि वो कुछ भी सोच सकते हैं, ठीक है, कोई भी एक्सप्रेशन हो गया, फेथ बिलीफ, किसी की भी पूजा कर सकते हैं, वर्शिप कर सकते हैं, वोकेशन के लिए मतलब कहीं भी घूम सकते हैं, घूमने की आज़ादी दी जाएगी उन्हें, ठीक है, एसोसिएशन बना सकते हैं और साथ ही साथ बस उन्हें याद ये चीज़ याद रखना पब्लिक मोरालिटी को, ठीक है, कि वो लॉ और पब्लिक मोरालिटी का ध्यान रखें, ठीक है। मतलब ऐसा नहीं होना चाहिए कि किसी एक की फ्रीडम किसी और की फ्रीडम को नुकसान पहुँचा रही हो, ठीक है। जैसे हम आज भी हम देखने को मिलता है हमें कि आज भी जब लोग बोलते हैं freedom of speech, freedom of speech, तो किसी एक के लिए भले ही फ्रीडम ऑफ स्पीच हो सकती है, बट जिस पर्सन को आप बोल रहे हो कुछ भी उल्टा सीधा, उसका तो फ्रीडम ऑफ स्पीच तो वॉयलेट कर रहा है, है ना। अगर मान लो किसी एक पर्सन ने किसी एक दूसरे पर्सन को कुछ बोल दिया, ये कह के कि भाई मुझे तो बोलने का अधिकार है, पर जिसको आपने बोला है उसका भी तो अधिकार छीना है ना आपने, क्योंकि आपने उससे कुछ भी बोल दिया। तो इस तरह का जो राइट है, मतलब जो फ्रीडम आपको दी जाएगी वो कभी क्लैश नहीं होनी चाहिए, हमेशा पब्लिक मोरालिटी को ध्यान में रखना है, ठीक है। नेक्स्ट है आपका सेफगार्ड करना है किसको, माइनॉरिटीज़ को।
ठीक है। तो यहाँ पे जो बेसिकली माइनॉरिटीज़ हैं, चाहे वो बैकवर्ड क्लासेस हो, ट्राइबल एरियाज़ हो, डिप्रेस क्लासेस हो, अदर बैकवर्ड क्लासेस हो, उनको ऊपर उठाने की बात की गई है कि ऑलरेडी वो इतने ज़्यादा दबे हुए थे, ब्रिटिशर्स ने ऑलरेडी उनको इतना दबा के रखा हुआ था, वैसे वो एजुकेशनली कितने ज़्यादा बैकवर्ड है, उनके अभी भी उनको ना एजुकेशन वहाँ तक पहुँची नहीं है, उनका रहन सहन अभी भी जो आम लोग हैं उनसे काफ़ी हटकर है, तो उनको उनके जो राइट्स हैं, उनके जो अधिकार है बेसिकली उनसे उन्हें बचाना है, ठीक है, ताकि कोई भी उनके जो भी कल्चर है उन पर जो है बेसिकली कुछ फ़र्क ना उनके कल्चर में, ठीक है। अगर उन्हें अकेले रहना पसंद है तो उनको उनको ये ऑटोनॉमी दी जाएगी कि आप सेपरेट रहिए, मतलब उनके साथ कुछ बुरा नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये बात की गई बिकॉज वो ऑलरेडी इतने ज़्यादा निचले हिस्से में रहते हैं, मतलब ऑलरेडी उनका जो स्टेटस है काफ़ी ज़्यादा डाउन है एज़ कंपेयर टू जो अदर सेक्शन की कम्युनिटी के जो लोग हैं, उनको उठाने की बात की गई है, ठीक है। नेक्स्ट है बेसिकली हमें इंटीग्रिटी ऑफ टेरिटरी जो है उसको हमें मेंटेन करके रखना है, ठीक है। और सोवरेनिटी जो राइट्स हैं हमारे, मतलब जो लैंड, सी और एयर में, यानी जो कहना चाहते हैं कि इंडिया का जो लैंड है उसका जो भी सी का एरिया है, मतलब जो भी आप देख सकते हैं अरेबियन सी हो गया या फिर बे ऑफ बंगाल वाला जो समुद्र का इलाका है या फिर जो ऊपर हमारी एयर है, ठीक है, उन सब में जो है राइट होगा इंडिया का, ठीक है। तो इंडिया की ज़मीन, उसका पानी, उसकी हवा, सब में जो होगा इंडिया का राइट होगा, कोई हमसे छीन नहीं सकता है। और हमारी कंट्री में जो भी लॉ बनाया जाएगा, जो भी सिविलाइज नेशन जो जो लॉ फॉलो करते हैं उसको वही लॉ हम भी फॉलो करेंगे, ठीक है। साथ ही साथ जो एंशिएंट लैंड है हमारा, जो हमारी जो देश की भूमि है, ठीक है, उसकी एक राइटफुल एक ऑनर्ड प्लेस मिलना चाहिए वर्ल्ड में, ताकि यानी वर्ल्ड जब इंडिया को देखें तो इंडिया का जो लैंड है उसकी जो उतनी सम्मान करे जितना एक भारतीय सम्मान करता है अपनी देश भूमि का, ठीक है। तो इस तरह से हमें इस चीज़ को बनाए रखना है, ठीक है। और वर्ल्ड में शांति का बनाए रखना है, इंडियंस के वजह से, मतलब इंडियंस या फिर जो हमारा इंडिया है उसकी वजह से जो है वर्ल्ड में कुछ जो पीस है उसमें कुछ नुकसान नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो हमेशा वर्ल्ड पीस को प्रमोट करना है और वेलफेयर जो है मैनकाइंड का, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों का भला हो, उनके हम वेलफेयर की बात करें, ठीक है। अब नेक्स्ट चीज़ ये है कि इतनी सारी जो बातें इसमें की गई थी ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में, तो इस रेजोल्यूशन को असेंबली ने अडॉप्ट कर लिया कब, 22 जनवरी 1947 को, ठीक है। और अडॉप्ट भी ऐसा किया गया यूनि यूनियमसली, मतलब कि सबने एक साथ सहमति से इसको अडॉप्ट किया है, ठीक है। ऐसा नहीं था कि दो सौ लोग वहाँ पे बैठे हों तो सौ लोग कह रहे हैं कि हम इसको मानते हैं, बाकी सौ ने रिजेक्ट कर दिए, नहीं, सभी ने अपना सहमति दिखाई कि जो जो इसमें बातें बोली गई हैं, चाहे वो टेरिटरी से रिलेटेड हो या फिर लोगों की आ, मतलब जस्टिस इक्वालिटी से रिलेटेड हो, हर एक चीज़ को सबने माना और इस सबको अडॉप्ट कर लिया, ठीक है। और फिर आप देखोगे जो मॉडिफाइड वर्जन है इसका, उसको प्रियम्बल में आज रखा गया है हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में, ठीक है। तो ये हमारा ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन यहाँ पे कंप्लीट होता है, ठीक है। तो हमने यहाँ पे किस तरह से फर्स्ट मीटिंग हुई वो देखा एंड ऑब्जेक्टिव रेजोल्यूशन में क्या क्या बातें थी वो हमने पढ़ी। अब हम नेक्स्ट की तरफ चलते हैं। नेक्स्ट हमारा टॉपिक है वो है changes by the Indian Independence Act, ठीक है। तो जैसा कि हम जानते हैं जो इंडिपेंडेंस एक्ट आया था 1947 में, उसमें कुछ चेंजेस लाने की बात की गई, ठीक है। तो उसमें सबसे पहले क्या हुआ, जो प्रिंसली स्टेट आप देख सकते हैं, कि जो प्रिंसली स्टेट पहले ज्वाइन करने से मना कर रही थी, उन्होंने अपने रिप्रेजेंटेटिव्स नहीं भेजे थे, वो अब फाइनली तैयार हो गई थी अपने रिप्रेजेंटेटिव को भेजने के लिए, ठीक है। तो ग्रेजुअली उन्होंने धीरे धीरे करके ज्वाइन कर लिया कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली को। तो आप देख सकते हैं अप्रैल 28 1947 में छः ऐसे स्टेट थे प्रिंसली स्टेट जिन्होंने असेंबली में पार्टिसिपेट किया, ठीक है। कौन से वो छः स्टेट थे? तो ये थे आपके बड़ौदा, बीकानेर, जयपुर, पटियाला, रीवा एंड उदयपुर, ठीक है। एंड जब माउंटबेटन प्लान आया था, ठीक है, तीन जून 1947 को, तो जैसे कि हम जानते थे पार्टीशन हो चुका था कंट्री का, ठीक है, और प्रिंसली स्टेट को ऑप्शन मिला था कि वो किसी को भी चूज़ कर सकते हैं, या तो वो चाहे तो इंडियन में इंडिया में रह सकते हैं, चाहे पाकिस्तान या फिर इंडिपेंडेंट रह सकते हैं, ठीक है। तो मुस्लिम लीग को भी बोला गया, तो मुस्लिम लीग तो जैसे ही हमने उनका जो सपना था पार्टीशन का वो तो हो चुका था, बट उन्हें बोला गया कि एक बार आपको इस असेंबली में एंटर करना पड़ेगा, ठीक है। तो राज़ी हो गए कि चलो ठीक है हम आ जाएंगे असेंबली में, भले ही अब कॉन्स्टिट्यूशन जो है इंडिया का अलग बनने वाला है, पाकिस्तान का अलग बनने वाला है, ठीक है। तो इसमें असेंबली में ये बात बोली गई कि फाइनली जो है इंडिया को सोवरेनिटी मिल चुकी है, बिकॉज नाइनटीन फोर्टी सेवन में जब इंडिया को इंडिपेंडेंस मिल गई थी उसके बाद जो, जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी उसको एक, वैसे भी पहले भी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जो थी 1947 से पहले भी वो एक सोवरेन बॉडी की तरह काम कर रही थी, बट क्योंकि फाइनली जब इंडिपेंडेंस मिल चुकी है तो उसको एक टैग मिल गया कि हाँ कि जो असेंबली है पूरी की पूरी सॉवरेन है, इट मीन्स कोई भी एक्सटर्नल फोर्स का कोई इन्फ्लुएंस नहीं रहने वाला असेंबली में, जो भी कॉन्स्टिट्यूशन बनाया जाएगा वो इंडियंस के द्वारा ही बनाया जाएगा। और साथ ही साथ ही एक्ट जो एम्पावर करेगा असेंबली को कि जो भी लॉ ब्रिटिशर्स ने बना रखा था पहले, तो उन उन लॉ को चाहे तो चेंज कर सकते हैं या फिर पूरी तरह से ख़त्म कर सकते हैं, ठीक है। अब सबसे बड़ा चेंज जो देखने को मिला वो ये था कि जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है, ठीक है, तो जैसा कि हम जानते हैं कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का काम था कॉन्स्टिट्यूशन को बनाने का, ठीक है, बट उन्होंने एक डिसाइड किया कि इसको एक लेजिस्लेटिव बॉडी की तरह भी काम करवाएंगे, यानी वो कॉन्स्टिट्यूशन तो बनाएगी बनाएगी बट लॉ बनाने का काम भी करेगी, ठीक है। तो एक कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली एक दिन कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी की तरह मीट करेगी जहाँ पे वो कॉन्स्टिट्यूशन बना रहे होंगे, और अगले दिन वो लेजिस्लेटिव बॉडी की तरह मिलेगी जहाँ पे वो देश के लिए लॉ बना रहे होंगे, बिकॉज देश भी संभालना है और देश का संविधान भी लिखना है, ठीक है। तो एक ही एक असेंबली एक ही थी बट काम उनके पास दो थे, ठीक है। तो उन्होंने डिसाइड किया कि जब वो कॉन्स्टिट्यूशन बॉडी की तरह मिलेंगे तो उसका उस बॉडी को चेयर कर रहे होंगे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, और जब लेजिस्लेटिव बॉडी की तरह बैठे होंगे तो उसको चेयर कर रहे होंगे जी वी मावलंकर, ठीक है, ताकि वो अच्छे से काम कर सकें। एक चेयरमैन होगा तो अच्छे से उनको लीड कर पाएगा कि आपको कैसे कैसे काम करना है, ठीक है। नेक्स्ट है कि मुस्लिम लीग के मेंबर्स ऑब्वियसली जब पार्टीशन हो गया तो पार्टीशन से पहले जो असेंबली तो बन गई थी तो असेंबली में कुछ मुस्लिम भी थे, बट जब फाइनली पार्टिसिप पार्ट पार्टीशन हो गया इंडिया इंडिया का, तो उसके बाद जब देखोगे कि मुस्लिम लीग के कुछ मेंबर्स थे वो कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली को छोड़ के चले गए, और जब वो छोड़ के चले गए तो ऑब्वियसली जो टोटल स्ट्रेंथ थी हमारी वो कम हो जाएगी। तो अब जो टोटल स्ट्रेंथ थी वो कितनी बच बची रह गई, टू नाइन्टी नाइन, ठीक है, जिनमें से आप देख सकते हैं सॉरी टू नाइन्टी नाइन बच गए, जिसमें से टू ट्वेंटी नाइन यानी दो सौ उनतीस जो थे ब्रिटिश इंडिया की तरफ से थे, और सेवनटीन सीट्स किसको मिल गई, प्रिंसली स्टेट को, ठीक है।
नेक्स्ट है कि जब कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली काम कर रही थी उन्होंने कुछ चीज़ें अडॉप्ट करी। पहला कि उन्होंने रेटिफाई कर दिया कि इंडिया की जो मेंबरशिप है वो कॉमनवेल्थ में रहेगी, ठीक है। मई 1949 को उन्होंने फाइनली मान लिया कि इंडिया जो है अभी भी मेंबर बना रहेगा कॉमनवेल्थ का, ठीक है, क्योंकि वो नहीं चाहते थे ब्रिटेन के साथ, मतलब जिस मतलब ऑब्वियसली ब्रिटेन इंडिया को छोड़ के गया है, ठीक है, बट वो नहीं चाहते थे कि उनके अंदर जो है ब्रिटेन के खिलाफ कुछ गलत you know धारणाएँ रह जाएँ, ठीक है, बिकॉज इंडिया अभी भी जो है ब्रिटिशर्स को उतना ही मानता है, बिकॉज उनका मानना था इंडियंस का कि ब्रिटिशर्स गलत नहीं है, ठीक है। उन्होंने जिस तरह से कुछ लोग ऐसे थे जिन्होंने बहुत अजीब तरीके से रूल किया था इंडिया में, बट इसका मतलब ये नहीं है कि हम पूरे के पूरे ब्रिटेन से नफरत करने लग जाएँ, ठीक है। और क्योंकि कॉमनवेल्थ जो है उसका हेड भी ब्रिटेन ही था और बहुत से ऐसी कंट्रीज़ थी जो ब्रिटेन का पार्ट थी, वो भी कॉमनवेल्थ का हिस्सा थी, तो इंडिया भी चाहती थी कि हम भी, क्योंकि अभी आज़ाद हुए हैं, एकदम से हम you know ऐसा तो नहीं कर सकते कि नफ़रत की आग में हम कॉमनवेल्थ छोड़ दें कि हम तुम हम तुमसे मतलब कोई मतलब नहीं रखना चाहते, तो ऐसा नहीं था, क्योंकि इंडिया मानती थी अगर कुछ भी हेल्प चाहिए होगा ब्रिटेन ही हमारी हेल्प करेगा इन फ्यूचर में, बिकॉज, ठीक है, तो यही कारण था कि इंडिया ने कॉमनवेल्थ नहीं छोड़ी, ठीक है। एंड साथ ही साथ उसने 22 जुलाई 1947 को अपना जो नेशनल फ्लैग है, जैसे कि हम देखते हैं ट्राई कलर नेशनल फ्लैग को अडॉप्ट किया था उस दिन। एंड 24 जनवरी 1950 को उसने नेशनल एंथम जो है उसको अडॉप्ट किया। एंड 24 जनवरी 1950 को नेशनल सॉन्ग भी जो उसे अडॉप्ट किया। साथ ही साथ 24 जनवरी 1950 को हमारे जो डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद है वो पहले प्रेसिडेंट चुन किया इंडिया के, यानी जब इंडिया आज़ाद हुआ, आज़ादी के बाद जो पहला राष्ट्रपति था वो कौन बना, डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, ठीक है। और जो कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली है उसका जो काम जो था कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का वो कितने साल में पूरा हुआ देखते हैं, तो करीबन उसको 11 सेशंस लग गए, मतलब 11 सेशंस में उन्होंने अपने काम को फिनिश किया, जिसमें आपके टोटल 2 साल थे, 11 महीने प्लस 18 दिन, ठीक है। तो 2 साल 11 महीने 18 दिन टोटल टाइम पीरियड लगा उन्हें पूरा कॉन्स्टिट्यूशन बनाने का। एंड फाइनली तो चौबीस चौबीस जनवरी नाइनटीन फिफ्टी को ये चीज़ खत्म हो गई, ठीक है। यानी फाइनल सेशन जो था उसका कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली का वो 24 जनवरी 1950 को था। एंड फाइनली इस दिन कॉन्स्टिट्यूशन बन के रेडी हो चुका था, ठीक है। बट आपसे पूछ सकते हैं कि आप पूरा का पूरा कॉन्स्टिट्यूशन इस समय रेडी हो गया था? नहीं, कुछ पार्ट्स को इस समय लाया गया, बाकी बाकी कुछ पार्ट जो थे कॉन्स्टिट्यूशन का वो बाद में इंप्लीमेंट किया गया, ठीक है, जिसे हम आगे अभी देखेंगे। तो यहाँ पे हम देख सकते हैं कि इतना पार्ट जो है आपको क्लियर है, ठीक है। तो नेक्स्ट हम आगे बढ़ते हैं। हाँ, एक चीज़ और बतानी है, जैसे आ, जैसे कि हम जानते हैं 24 जनवरी 1950 को जब हमारे पहले प्रेसिडेंट चुन के आए, ठीक है, और साथ साथ हमारी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली जो था उसका फाइनल सेशन था, बिकॉज कॉन्स्टिट्यूशन बन चुका था, ठीक है। बट आप जानते हैं कि आ, जो इलेक्शन थे हमारे जो स्टार्ट हुए थे वो 1951 52 में हमारा जो इलेक्शन था स्टार्ट हुआ था, ठीक है। तो यानी जब तक इलेक्शन नहीं बन जाता, मतलब जब तक इलेक्शन हो नहीं जाता, जब तक नई पार्लियामेंट नहीं बन जाती, तो कोई तो होना चाहिए ना जो पार्लियामेंट के तौर पे काम करे। तो आप देख सकते हैं उस समय जो है प्रोविजनल पार्लियामेंट बेसिकली रूल कर रही थी, ठीक है। तो आप कह सकते हैं कि छब्बीस जनवरी 1950, ठीक है, तो 26 जनवरी 1950 से लेकर आपका अप्रैल 1952 तक, ठीक है, तो अप्रैल 1952 तक आपकी जो प्रोविजनल गवर्न प्रोविजनल पार्लियामेंट है वो बेसिकली काम कर रही थी, ठीक है। और प्रोविजनल पार्लियामेंट बेसिकली कौन थी?
आपका कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली थी, यानी कॉन्स्टिट्यूशन असेंबली भले ही उसने अपना काम पूरा कर दिया हो, बट अभी भी वो एज अ प्रोविजनल पार्लियामेंट की तरह वो काम कर रही थी जब तक इलेक्शन होके नया पार्लियामेंट आ नहीं जाता। और इलेक्शन कब हुआ? इलेक्शन आपके हुए 1951 से लेकर 1952 के बीच में इलेक्शंस होते हैं। एंड फाइनली आप देख सकते हैं कि जो पहली पार्लियामेंट थी, ठीक है, तो पहली जो इलेक्टेड पार्लियामेंट थी वो कब चुन के आई? बेसिकली मई 1952 में, ठीक है। तो जब मई 1952 में पार्लियामेंट चुन के आई एंड देन उन्होंने फिर जो है कॉन्स्टिट्यूशन के हिसाब से काम करना शुरू कर दिया, ठीक है। सो आज का जो ये टॉपिक है वो यहीं तक रहेगा। नेक्स्ट पार्ट हम जो सेकंड वीडियो है उसमें कवर करेंगे जो भी बच चुका है इस चैप्टर का। अभी हम बेसिकली कवर करेंगे जो सोल्यूशंस हैं, ठीक है। जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में जो क्वेश्चंस पूछे थे उससे रिलेटेड जो सोल्यूशंस है वो उसमें हम कवर करेंगे, ठीक है। ठीक है, तो पहला हमारा जो क्वेश्चन था वो था कि जो 1935 का जो एक्ट है, ठीक है, उसके हिसाब से इनमें से कौन सा फिट बैठता है, ठीक है। पहला, it envisages partition to India, तो क्या इसने पार्टीशन किया था? तो जैसा कि हम जानते हैं पार्टीशन हमारा कब आया था, इंडियन इंडिपेंडेंस एक्ट जो आया था 1947 का, वो बेसिकली पार्टीशन लेके आया था, ठीक है। तो तो ये आपका फर्स्ट तो गलत हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट आप देख सकते हैं कि सेकंड पॉइंट बेसिकली क्या है इसका, it is a main source of constitution of India, तो अभी हम इसको देखेंगे। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं, थर्ड पॉइंट देखते हैं, it abolish the native states, तो ऐसे कुछ बात इसने नहीं की थी तो ये भी रॉन्ग कर देते हैं। It gave independence to India, तो नहीं, इंडिपेंडेंस इंडिया एक्ट जो आया था उसने इंडिपेंडेंस दी थी, यानी जो फाइनली आंसर आपका कौन सा आ जाता है, बी आ जाता है, ठीक है। तो बी ही एक करेक्ट आंसर है बिकॉज 1935 का जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट है, तो आप देखोगे यही एक मेन सोर्स था हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, और कॉन्स्टिट्यूशन की बहुत सी चीज़ें जो है इस 1935 के एक्ट से ली गई हैं, ठीक है। अब हम चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन बोलता है कि जो फेडरल सिस्टम है, ठीक है, या फिर जो डायरकी है, ठीक है, तो सेंटर में बेसिकली कब इंट्रोड्यूस की थी, ठीक है। तो जैसे कि हम जानते हैं सबसे पहले प्रोविंस में इंट्रोड्यूस की थी ना, उसके बाद सेंटर में आई थी। तो सेंटर पे कब आई थी, तो जो हमारा एक्ट है 1935 का उसमें आई थी, यानी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ठीक है। ठीक है, तो थर्ड क्वेश्चन है कि कौन सा वो एक्ट है जहाँ पे फर्स्ट टाइम इंडियंस जो थे बेसिकली एडमिनिस्ट्रेशन जो था कंट्री का उसमें वो आ पाए थे, ठीक है। तो इसका आंसर है basically Indian council act 1861, क्योंकि हम जानते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 में, तो इंडियन काउंसिल एक्ट 1861 में रिप्रेजेंटेटिव इंस्टीट्यूशन स्टार्ट हो गए थे, इंडियंस को लॉ मेकिंग प्रोसेस में आने का मौका मिल गया था। और हम जानते हैं कि वाइसराय ने भी जो है नॉमिनेट किया था तीन मेंबर्स को अपने नॉन ऑफिशियल मेंबर की काउंसिल में, जो कि राजा बनारस, महाराजा पटियाला, सर दिनकर राव थे, ठीक है। तो यहाँ से बेसिकली शुरू हो गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है आ, कौन से एक्ट से basically legislative council of India ने रिसीव कर लिया, उनके पास पावर आ गई बजट को डिस्कस करने की, तो वो आपका था इंडियन काउंसिल एक्ट 1892, ठीक है। तो आंसर आपका हो जाता है बी, और पहले वाले का थर्ड का क्या है आंसर आपका डी, ठीक है।
ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि मैच करना है लिस्ट वन को लिस्ट टू के साथ, ठीक है। तो establishment of board of control कब हुआ था? तो हम जानते हैं पिट्स इंडिया एक्ट में हुआ था। सुप्रीम कोर्ट कब स्टैब्लिश हुआ था? रेगुलेटिंग एक्ट के टाइम। परमिशन जो थी इंग्लिश मिशनरीज को कि वो इंडिया में आके काम कर सकती हैं, वो कब हुई थी? चार्टर एक्ट ऑफ 1813 में, ठीक है। और अपॉइंटमेंट जो लॉ मेंबर गवर्नर जनरल का होता है चार्टर एक्ट ऑफ 1833। तो इसका आंसर आप देख सकते हैं बी हो जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्स्थ कि कौन से ऐसे फीचर्स है बताने हैं जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट नाइनटीन नाइनटीन नाइनटी नाइन के हैं, ठीक है। पहला है the introduce of dyarchy in the executive government of province, तो ये बिल्कुल करेक्ट है, ठीक है। नेक्स्ट है the introduction of separate communal electorate for Muslim, तो याद रखना ये गलत है, बिकॉज क्यों? क्योंकि मुस्लिम को कब दे दिया गया था? 1909 में जो मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म आया था वहीं पे ही हमें मुस्लिम्स को सेपरेट इलेक्टोरेट दे दिया गया था, इसलिए हम बेसिकली, ठीक है, तो इसलिए हम लॉर्ड मिंटो को जो है फादर ऑफ कम्युनल इलेक्टोरेट भी बोलते हैं, ठीक है। तो सेकंड ऑप्शन गलत हो गया, अगर सेकंड गलत हो गया तो आप कह सकते हैं बी ऑप्शन आपका गया, ठीक है। तो बी ऑप्शन कट जाता है और डी भी कट जाता है, तो इट मीन्स आपका ए और सी में से कुछ होगा, तो वन तो इट मीन्स करेक्ट है, बस आपको चेक करना है थर्ड है या नहीं। तो devolution of legislative authority by the centre to the province, तो जैसे कि हमने उसमें पढ़ा था कि जो सेंटर का जो कंट्रोल होता है प्रोविंस वो रिलैक्सड हो जाता है, तो वही वो बात कर रहे हैं, तो यानी वन एंड थ्री करेक्ट है, तो आपका आंसर क्या हो जाएगा? तो आपका आंसर हो जाएगा सी वन एंड थ्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है सेवेंथ, बताना है कि कौन से स्टेटमेंट जो है करेक्ट है, ठीक है। तो उसने बोला फर्स्ट स्टेटमेंट में कि the first public service commission जो थी बेसिकली सेटअप हुई थी 1926 में, किसके रिकमेंडेशन से? ली कमीशन की। तो ये सही है बिकॉज हम जानते हैं कि ली कमीशन जब बैठाई गई थी तो उन्होंने यही बोला था कि सिविल सर्विस के एग्जामिनेशन के लिए एक कमीशन बैठानी चाहिए जो बेसिकली रिक्रूटमेंट करेगी और बेसिकली एग्जाम कंडक्ट करवाएगी, ठीक है, एंड उसके थ्रू सिलेक्शन होगा सिविल सर्वेंट्स का, ठीक है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट आपकी करेक्ट हो जाती है। नेक्स्ट है सेकंड स्टेटमेंट कि गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1935 जो है बेसिकली सेटअप करता है public service commission at both federal and provincial level के लिए, यस, क्योंकि उस समय हाँ कि पब्लिक सर्विस कमीशन जो थी, हाँ, क्योंकि उसने याद है आपको फेडरल भी स्टैब्लिश की थी और आप कह सकते हैं एक प्रोविंशियल में भी था और एक basically joint public service commission भी था, ठीक है। तो आप ये स्टेटमेंट करेक्ट कर सकते हैं, तो आपका आंसर हो जाएगा C, both one and two, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है एट्थ, पार्शियली रिस्पॉन्सिबल गवर्नमेंट जो है बेसिकली प्रोविंस में बेसिकली किस एक्ट के थ्रू स्टैब्लिश की गई थी, ठीक है। तो उस एक्ट का नाम है basically government of India act 1919, ठीक है। क्यों? बिकॉज हम जानते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया 1919 में जो सेंटर कंट्रोल था प्रोविंसेस में एकदम रिलैक्स हो गया था। अब सेंटर अपने सब्जेक्ट के ऊपर लॉ बनाएगा और प्रोविंस अपने, तो एक तरह की ऑटोनॉमी दे दी गई थी, ठीक है। भले ही बाद में प्रोविंशियल सब्जेक्ट्स को उन्होंने दो पार्ट में डिवाइड कर दिया था, ठीक है। तो आपका आंसर हो जाता है ए। नेक्स्ट क्वेश्चन है नाइन्थ, कौन सा करेक्टली मैच्ड बताना है, ठीक है। तो इसका है आंसर आपका फर्स्ट। क्यों? इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 में बेसिकली जो प्रिंसिपल था इलेक्शन का उसको यूज़ किया गया था एज अ वर्ड, ठीक है। मतलब वर्ड एज इलेक्शन आपको यूज़, मतलब आपको नहीं देखने को मिलेगा कहीं भी कि इलेक्शन वर्ड का यूज़ किया गया, बट आप देखोगे कहीं ना कहीं इनडायरेक्टली जो वहाँ पे इलेक्शन किए जा रहे थे, ठीक है।
ठीक है, तो मतलब बेसिकली लिमिटेड और इनडायरेक्ट प्रोविजन देखने को मिलेगा इलेक्शन के यूज़ का। ठीक है, हुआ ये था कि जैसे कि हम जानते हैं इंडियन काउंसिल एक्ट 1892 में जब नॉमिनेशन की बात आ रही थी कि हमें लेजिस्लेटिव काउंसिल में नॉमिनेट करना पड़ेगा कुछ मेंबर्स को, तो जैसे कि हम जानते हैं सेंटर के लेजिस्लेटिव काउंसिल में वाइसराय नॉमिनेट कर रहा था, बट किसकी रिकमेंडेशन से, प्रोविंशियल लेजिस्लेटिव काउंसिल हो गई, बंगाल चैम्बर ऑफ कॉमर्स हो गया। सिमिलरली प्रोविंस में जो लेजिस्लेटिव काउंसिल थी वहाँ पे कौन कर रहा था, गवर्नर कर रहा था, किसकी रिकमेंडेशन से, district board, municipality, university, trade association, ज़मींदार, चैम्बर्स। ठीक है, तो इस तरह से आप देख सकते हो कि लोग अपना मतलब अपने लोगों का नाम भेजकर इन लोगों को नॉमिनेट कर रहे थे। ठीक है, तो इलेक्शन जैसा कुछ तो दिख रहा है, but election as a word यहाँ पे यूज़ नहीं किया गया, बट प्रिंसिपल ऑफ इलेक्शन हम बोल सकते हैं। ठीक है, ठीक है, तो नेक्स्ट है कि कौन सा ऐसा एक्ट है जहाँ पे बेसिकली कम्युनल इलेक्टोरेट सिस्टम को पहली बार लेके आई थी ब्रिटिश ब्रिटिश इंडिया में। ठीक है, तो इसका आंसर है A, government of India act 1909। ठीक है, जिसे मॉर्ले मिंटो रिफॉर्म कहते हैं, जिसमें लॉर्ड मिंटो जो थे उनको हमने कम्युनल इलेक्टोरेट का फादर भी बताया गया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जो आ, कौन सा ऐसा एक्ट है जहाँ पे ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन इंडिया में सेटअप हो गया था। तो जैसे कि हम जानते हैं सबसे पहला एक्ट जो आया था रेगुलेटिंग एक्ट 1773, जहाँ पे ब्रिटिशर्स ने एक तरह से कंट्रोल किया कंपनी के रूल को ताकि वो अपनी मोनोपोली ना क्रिएट करे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है ट्वेल्थ, इसमें बोला गया है कौन बेसिकली फर्स्ट इंडियन था जिसे अपॉइंट किया गया था as a law member governor general के काउंसिल में। तो आप जानते हैं उसका आंसर है सी, सत्येंद्र सिन्हा। ठीक है, तो फाइनली ये बारह के बारह क्वेश्चन जो थे एमसीक्यू के हमने डिस्कस कर लिए हैं एंड होप सो आपको अच्छे से कोई भी क्वेश्चन में अगर डाउट होगा तो उसकी क्लैरिटी आपको आ गई होगी। एंड uh, वैसे तो सभी ने बहुत अच्छे से आंसर किया था। ठीक है, and I am so glad कि आप सबने इतना अच्छा रिस्पॉन्स किया। अब हम चलते हैं मेंस के क्वेश्चन की तरफ। तो इस क्वेश्चन में जैसे कि हमने बात की थी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के ऐसे कौन से प्रोविजंस हैं जो शो करते हैं फेडरल फीचर्स को। ठीक है, तो जैसे कि हम जानते हैं गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 जो था उसमें हमने सबसे पहला प्रोविजन तो ये पढ़ा था ऑल इंडिया फेडरेशन का। ठीक है, तो ऑल इंडिया फेडरेशन एक तरह का ब्रिटिशर का प्लान था कि जितने भी प्रिंसली स्टेट्स हैं उन सबको अपने साथ मिला लिया जाए एंड सो दैट क्या होगा पूरे इंडिया में वो एक तरह से रूल कर पाएंगे। बट प्रिंसली स्टेट ने इस बात को जो मना कर दिया था, ठीक है, कि हम इस फेडरेशन को बेसिकली मानेंगे नहीं। ठीक है, दूसरा कौन सा प्रोविजन था, सेकंड आप कह सकते हैं प्रोविजनल अटोनमी। ठीक है, प्रोविंसेस को बेसिकली अटोनमी दे दी गई बिकॉज सेंटर का जो कंट्रोल था प्रोविंसेस में वो पूरी तरह से ख़त्म कर दिया और प्रोविंसेस को आप अपने हिसाब से जो है गवर्नमेंट को रन करेंगे, अपने हिसाब से लॉ बनाएंगे। ठीक है, और साथ ही साथ जैसे कि हम जानते हैं इससे पहले डायरकी थी प्रोविंसेस में, transfer subject reserve subject divide करके रखा था, बट इस एक्ट ने बेसिकली क्या करा उसको भी अबॉलिश कर दिया कि अब इस तरह का कुछ नहीं होगा, प्रोविंसेस को अपनी अटोनमी दे दी जाएगी। और उस समय मैंने आपको पढ़ाया भी था कि ये जो अटोनमी वाला फीचर था वो 1937 में इफेक्ट में आया था और बाद में 1939 में इसको डिसकंटिन्यू कर दिया गया था बिकॉज 1939 में सेकंड वर्ल्ड वॉर बेसिकली आ गई थी एंड क्योंकि जो मेंबर्स थे असेंबली के जो भी इसमें प्रोविंसेस में थे उन्होंने बॉयकॉट किया ब्रिटिशर्स की हर एक चीज़ को बिकॉज वो अपनी डिमांड्स रखना चाहते थे, उन डिमांड्स को पर ब्रिटिश फुलफिल नहीं कर रहा था। ठीक है, थर्ड आपको जो मिलता है वो है आपका फेडरल लेजिस्लेचर, ठीक है। तो फेडरल लेजिस्लेचर मीन्स कि बाइकैमरलिज्म। तो हम जैसे कि जानते हैं बाइकैमरलिज्म आ चुका था, ठीक है, और बाइकैमरलिज्म को कम से कम इलेवन प्रोविंसेस जो थी उनमें से छः प्रोविंसेस में बाइकैमरलिज्म को लाया गया था। एंड जैसे आपका बंगाल, बॉम्बे, मद्रास, बिहार, असम और यूपी हो गया, ठीक है। तो ये क्या शो करता है एक तरह से कि अगर आपने मतलब फेडरलिज्म इसलिए डाल के अपने पावर को डिवाइड कर दिया, बिकॉज अब बाइकैमरलिज्म में क्या होता है, लोअर हाउस अपर हाउस होता है। लोअर हाउस जो होता है अपने हिसाब से लॉ बनाता है, ठीक है, अपर हाउस जो होता है उसके जो बनाए हुए लॉ है उसको देखता है, बिकॉज स्टेट का रिप्रेजेंटेशन जो होता है राज्यसभा में देखने को मिलता है, ठीक है। तो इस तरह से जो है पावर्स का डिस्ट्रीब्यूशन होता है, ठीक है। तो इसलिए हम कह सकते हैं फेडरल फीचर्स में बाइकैमरलिज्म भी इसका जो है पार्ट था। नेक्स्ट फीचर जो आपको देखने को मिलेगा वो था डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ पावर का, ठीक है, बिटवीन सेंटर एंड स्टेट, यानी सेंटर और स्टेट के बीच में पावर को डिस्ट्रीब्यूट किया गया था। कैसे डिस्ट्रीब्यूट किया गया था, जैसे कि हम जानते हैं कि तीन लिस्ट निकाली गई थी, जिसमें से फेडरल लिस्ट आपकी थी जहाँ पे सेंटर लॉ बनाएगा, ठीक है, और जिसमें 59 आइटम्स रखे हुए थे। एंड जो प्रोविंसेस थे वहाँ पे बेसिकली जहाँ पे प्रोविंस यानी जो स्टेट लॉ बनाएंगे जिसमें 54 आइटम्स रखे हुए थे, ठीक है, और बाकी एक कॉन्करेंट लिस्ट थी जहाँ पे दोनों मिलकर लॉ बनाएंगे जिसमें 36 आइटम्स को रखा गया था, ठीक है। तो ये चीज़ें भी जो है शो करता है कि फेडरल फीचर्स को, जो कि कहाँ पे प्रेजेंट थे गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 में। और लास्ट आपका जो फीचर है वो है आपका फेडरल कोर्ट। तो जैसे कि हम जानते हैं नाइनटीन थर्टी सेवन में आपका फेडरल कोर्ट को स्टैब्लिश किया गया था, ठीक है, बट ये बात 1935 के गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट में बोली गई थी कि इस तरह का फेडरल कोर्ट होना चाहिए। अब फेडरल कोर्ट किस तरह से फेडरेशन का काम कर रहा था, क्योंकि हम जानते हैं कि स्टेट और सेंटर के बीच में जो भी डिस्प्यूट होगा, ठीक है, उस डिस्प्यूट को रिजॉल्व करने के लिए इस कोर्ट को बनाया गया था। साथ ही साथ इसके पास और ये पावर इसके पास ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन से आती है, जो कि हम अभी सुप्रीम कोर्ट का जब चैप्टर होगा उसमें हम चीज़ डिस्कस करेंगे। ओरिजिनल जुरिस्डिक्शन मतलब अगर कोई भी ऐसा डिस्प्यूट होगा तो सबसे पहले जो है इसको सॉल्व करने का जो पावर है फेडरल कोर्ट, यानी आज हमारा जो सुप्रीम कोर्ट है उनके पास थी, बट उससे पहले उसका नाम फेडरल कोर्ट था, ठीक है। तो इसलिए हम कह सकते हैं कि जो पांचों प्रोविजंस हैं, ठीक है, पहला कि आपका ऑल इंडिया फेडरेशन, दूसरा प्रोविंशन की ऑटोनॉमी, एंड तीसरा बाइकैमरलिज्म, चौथा डिवीजन ऑफ पावर्स एंड पांचवा फेडरल कोर्ट, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है बेसिकली शो करती हैं, ठीक है, कि जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 था उसमें जो फेडरल फीचर्स थे ये चीज़ वो हमने अपने कॉन्स्टिट्यूशन में भी रखे हुए हैं, ठीक है। सो गाइज़ यहाँ तक आपका था टॉपिक आज का वीडियो का, एंड आई होप आपको इस क्वेश्चन की क्लैरिटी हो गई होगी। आपको कैसा लगा आप बताइएगा, एंड अगर आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए होगी इसकी तो आप टेलीग्राम के IQTab ऑफिशियल चैनल पे जाके इसको सर्च करना और उसे ज्वाइन करना ताकि आपको पीडीएफ मिल जाए। एंड कैसा लगा उसको बताना, सब्सक्राइब करना आपके चैनल को, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करना, शेयर करना और कमेंट करके बताना कि आपको कैसा लगा। अगर कोई भी क्वेश्चन में डाउट है, चाहे वो मेंस का हो या एमसीक्यू का, तो कमेंट बॉक्स में बिल्कुल लिखना, ठीक है, हम आपको उसको रिप्लाई करेंगे। Thanks for watching.